यह है पूरा ITC प्रोजेक्ट का विल्डिंग जो कि मैं बहुत दिन से सोच रहा था कि वनाओं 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 तो मैं देख रहा हूं यूटुब में बहुत लोग यह प्रोजेक्ट को लेकर बात कर रहे हैं स्वागत करती है फिर से और एक नया व्लोग के साथ सो गाइस आज हम आपको एक नया जगा एक्स्ट्रोर कराने लेके जा रहा हूं सो वो जगह कौन सा है अभी नहीं बताऊंगा तो वीडियो एंड तक देखते रहिएगा तभी पता चलेगा तो चलिए हम लोग चलते हैं फिर देखते हैं क्या होता है नहीं है है अज़ इस फाइनली हम लोग आचुके हैं चार किलोमेटर गाड़ी चला कर आई टीसी इनफोटेक तो चलिए आपको वो बड़ा सा प्रोजेक्ट है जो की हाती साला गोपलपूर में पड़ता है राजारहाट में निव टाउन मतलब आपको डाउन टाउन मॉल से थोड़ा सा और करीब एक किलोमेटर दो किलोमेटर आगे की ओर आना है और आते ही आई टीसी इनफोटेक का पूरा प्रोजेक्ट जो की है यहां पे पूरा साइड में देखिए काम चल रहा है यहां पे पूरा मतलब आभी तक काम तो विल्डिंग का कॉंप्लिट हो चुका है साइड मेरे को देख के लग रहा है लेकिन यह जो आजू आजू का जो जो फिनिसिंग का काम है वो आभी तक नहीं हुआ और अंदर जादा तर काम हो चुका है देख सकते अब ग्लास पैनेल भी लग चुका है खाली उपर की ओर वो जो अंडर कॉंसक्शन बाला एरिया है वो ही बाकि इसमें बड़ा बड़ा ट्राक में माल आते रहते हैं तो यह था कुछ इस तरीके का यहां का जो विल्डिंग काला सब्सक्राइब को आई पूरा जो एरिया है उनिक अंडर में आते हैं यह पूरा जो एरिया दिख रहा है बहुत बड़ा है बहुत बड़ा है मेरे को पता नहीं कितने करका है लेकिन काफी बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि अभी अभी अंडर कॉंस्ट्रक्शन में है और खाम बहुत तेजी से चल रहा है ऊट पिछे के साइड आखें है हम लोग इस इस रोड से सीधा हा चुके हैं पीछे के साइड़ और यहां से भी यह जो पूरा वाउंडरी दिख रहा है यह सब यह पीडि से प्रोजेक्ट के अंदर हाई इसके अनदर शोख उसते हैं के CDC से इसमें तीन-चार बिजनेस होने वाला यह ग्लोबल प्रोजेक्ट है तो इसके अंदर होटेल भी होने वाला है आईटी प्रोजेक्ट भी होने वाला है और उनका खुद का जो एक कॉनवेंशन सेंटर है वह भी साहिए रिजाइट किया गया है देखिये वह है यह था कुछ आ तो मैं देख रहा हूँ यूटूब में बहुत लोग ये प्रोजेक्ट को लेकर बात कर रहा है तो मैं सोचा मैं भी बना दू इसलिए तो गाइस अब लोगों को दिखाना चाहता था तो दिखा दिया फाइनली गाइस वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना और च वह इसके अंदर होने वाला है और जो कॉम्प्लेक्स वाला एरिया होने वाला है उसका अभी काम चालू नहीं हुआ तो इतना ही है आज का जो इन्फोर्मेशन था इतना ही देना था तो देख सकते हैं तो तो गाइस यह था कूछ आज का छोटा सा इन्फोर्मेशन तो सबस्कार्ण करना सो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में तब तक टाटा बाई झाल झाल